चलिए अब शुरुआत करते हैं हमने आकाश में कैसे हम सुरक्षित रहें अंतरिक्ष में हम कैसे सुरक्षित रहें उस पर चर्चा की लेकिन बहुत महत्वपूर है कि पानी की सतह पर सतह के नीचे और पानी के ऊपर आकाश में हम हमेशा सुरक्षित रहें और ये मेरा पूर्ण भूमिका निभा चुके हैं, नौसेना में आइनस विराट के आप कैप्टन रह चुके हैं, वेस्टर नेवल कमांड आपने कमांड की है, सर, एजेंडा आज तक किस महामंच पर स्वागत है आपका, दन्योद, सर, हमने बात की किस तरह से आकाश और अंतरिक्ष में खत्रा है, लेकिन भारत के लिए सबसे बड़ा खत्रा, समुद्र में, किस तरह का है, हम एक बहुत प्राचीन सीफेरिंग सिविलाइजेशन हैं, लेकिन क्या हम अपनी सिविलाइजेशनल हिस्ट्री भूल गए हैं? देखिए, ये हम एक मैरिटाइम नेशन है, हमारे जोग्रफी इस तरफ है कि हमारे तीनों साइड में ओशिन्स हैं, जैब बेह पंगॉल, इंडियन ओशिन, अरेबिन सी, तो हिस्टोरिकली हम इसी पे डिपेंड करके आये हैं, और अब पिछली कई वर्ष्ट्राइजेशन के पीछे अब देखेंगे, तो जो हमारे जो मावरिया एंपेर, फिर गुपता एंपेर, फिर चोला एंपेर, ये सब हाइलेट करता है कि कॉम्मर्स, कल्चा, कम्मुनिकेशन, ये तीनों जो इंपोर्टेंट आस्पेक्स हैं, ये सब हमारे प्रोस्परिटी के लिए कॉंट महतुबून टाइम था एंपेर के टाइम पर, जब हम बोलते हैं एक मैरिटाइम वर्चो साइकल, ताकि नेविल पाउर काफी स्ट्रॉंग था उसमाई, और हमारा जो मैरिटाइम ट्रेड उसमाई काफी प्रोग्रस भी किया, मतलब साथिस्टेशिया इन जवों में हमारा ट्रेड भी काफी बढ़ा था, और इसको बोलते हैं मैरिटाइम वर्चो साइकल, तो आजकल हम देखते हैं कि जितने हमारे जो इंपॉर्टन्ट पावर्स हैं, वो सब मैरिटाइम नेशन से हैं, चाहे यूस को देखें, या फ्रांस को देखें, या आजकल चैना को देखे या यूके को देखें, तो ये मैरिटाइम वर्चो साइकल जो है, वो काफी इंपॉर्टन्ट है, तो मतलब नेवल पावर और ट्रेड, तो जैसे-जैसे हमारी देश की तरक्की हो जाएगी, तो हम हमारी ट्रेड बढ़ती जाएगी, अभी हमारा करीब 90 परसंट ट्रेड ब हम अभी 5th largest economy है, आशा है कुछ साल में हम 2nd largest या 3rd largest बन जाएगे, तो इसका मतलब है कि हमारा जितना ट्रेड है वो और बढ़ता जाएगा, तो मैरिटाइम ट्रंसपोर्टेशन, क्योंकि जो ट्रंसपोर्टेशन बाइ सी है, वो सबसे efficient है, इसका मतलब है, जैसे हम same amount of energy से रेल, रोड से हम 250 kg ले जा सकते हैं, रेल से 2500 kg ले जा सकते हैं, और सी से हम 25,000 kg ले जा सकते हैं, उसी energy से, तो इसका यह important चीज याद होना चाहिए है कि सी रूट से ट्रंसपोर्ट करना सबसे efficient है, तो क्या यह माना जाए और क्या यह देश मान रहा है कि जिसके पास जितनी strong navy होगी, उतना उसका maritime trade strong होगा और उतना उसका influence उस area में बढ़ेगा. यह एक वच्चो साइकल है, तो हमेशा ही डवेट होता है कि trade follows flag या flag follows trade, यह काफी चर्चा होती रहती है, लेकिन यह हमारे जो famous strategist, Admiral Mahan साभ है, उनोंने जो जो thesis लिखा था, उसमें लिखा है कि the requirement for a navy rises with the need for peaceful shipping and disappears with it. इसका मतलब जब आपके पास कोई trade नहीं है, कोई merchant ship नहीं है, तो फिर navy क्या जरूरत है. तो यह उसमाई उनका जो influence of sea power upon history जो उनोंने लिखा है, उसमें इसकी चर्चा भी है. तो अगर वो 5 trillion dollar economy का सपना है, उस 5 trillion dollar economy के सपने को साकार करने में, नौसे ना की क्या भूमेका रहेगी? यह जब मैं टेक ओवर किया था और हमारे मारिनिय प्रथान मंतरी से आदेश रेने के लिए गया था, तो मैंने उनको पताया कि नेवी पूरी तरह से आपके विशन सपोर्ट करेंगे, कि हम 5 trillion dollar economy बनने में, जितना हमारा हो सकता है, वो हम पूरी तरह से हम सपोर्ट करेंगे, तुन्होंने एक यही बोला, कि अगर हमारे जो arm forces हैं, उन्होंने डिसेड किया कि आपके जितने भी purchases, जितने भी हतियार सब देश में बने, तो 5 trillion dollar economy तो ऐसे ही बन जाएगा इदर द तो यह एक आत्मनिर्भर भारत का उनका जो विशन है, उसी से हमारा जो 5 trillion dollar economy की तरफ हमारा contribution देगा. महत्वपूर बात सर, 2047 में हम आजादी के सौवर्ष मनाएंगे, 2047 तक आपका नौसेना में आत्मनिर्भर भारत का सपना कितना आगे बढ़ेगा आपके weapon systems, platforms, ships, submarines को लेकर? मैंने हमारे top leadership को ये वादा किया है, कि 2047 जो देखते हैं कि हमारा देश एक developed country हो जाएगा, उस समय, उस समय तक कम से कम हमारी नौसेना फुली आत्मनिर्भर हो जाएगा. फुली आत्मनिर्भर तो हमारी कोशिश इस तरफ है और मैं काफी confident हूँ कि ये हो जाएगा, हमारे ships, submarines, aircraft, unmanned systems, networks, switches, software, सब देश में बनेंगे. ये actually, निवी तो इस इस रास्ते पे काफी पहले हमारा पहला ship, एक छोटा सा patrol boat, 1961-62 में बना था. और तब से हम एक से बड़े एक ships बनाते गए, तो उसके बाद हमने landing craft बनाया, landing ship बनाया, फिर corvette बनाया, लेंडर क्लास frigates बनाया, फिर गुदावरी क्लास frigates बनाया, फिर destroyer, Delhi क्लास destroyer बनाया, अभी चाकपटनम क्लास destroyers, और tanker बनाया, और लास्ट में अभी aircraft carrier बनाया, तो काफी शंता हुई हमारे देश में, और इसको आगे बढ़ाना है. यह बहुत महतुपूर बात आप कर रहे हैं कि 100% made in India, आत्मा निर्वर भारत के तहत आप बढ़ रहे हैं, आप ही ने उसका तीन क्लासिफिकेशन दिया है, कि float, fight, move, जिस तरह से उसको आत्मा निर्वर, आज की डेट में अगर बात करें, एक एक आश्पक्त में, आप कितन आत्मा निर्वर हैं, आपके क्यारेज क्या है? वो स्टील देश में बनता है, स्टील अथारिटी अफ इंडिया और मिदानी जो डियाडियो का लैब है और नेवी, हम तीनों मिलके 2007-2008 तक ये स्टील बना रहे हैं, स्टील का डेवलप किया, और आइनस विकरांथ में जो स्टील यूज किया है, वो हमारे देश में बना स स्टील था, और आगे जितने शिप, सब मरेन सब बनेंगे देश में, सब इसी स्टील से, 249 अलफा ब्रावो बोलते हैं, इसी स्टील से बनेगा, तो 95 परसं तक अचीव हो गया है, दूसरा कॉंपोनेंट है मूव, मूव कॉंपोनें में में चीज क्या होता है, ये प्रोपेलर्स और एंजिन्स, शाफ्टिंग प्रोपेलर्स और देश में बनता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एंजिन्स में थोड़ा सा और टाम लगेगा, तो इसलिए हम करीब 60 तो 65 परसंट अचीव किया इसमें, अभी गैस टबाइन बनाना है देश में, गैस टबाइ प्रोपेलर्स चालू है, तीसरे कॉंपोनेंट है फाइट, और इस फाइट कॉंपोनेंट में हम करीब 50 परसंट, 55 परसंट में है, कई हत्यार हम बना रहे हैं, जैसे ब्रमोस और कई रडार्स हम बना रहे हैं, लेकिन इसमें और शम्ता डवलप करनी है, और इसकी कोशिश ह तो कॉंपिरेंट हैं कि यह हो जाएगा, क्योंकि हम DRDO के साथ और प्राइवेट सेक्टर के साथ मिलके काफी टेकनोलोजी इस आइडनिफे किया है, और इसको आगे लेके जाना है, उत्तरी अरब सागर से दक्षण चीन सागर, जो पूरा इंडियन ओशन रीजिन या अब ह इन्द प्रशांत महासागर का क्षेत्र है, इसकी सुरक्षा के लिए, अभी आपके पास लगभग 130-130 वार्शिप्स, युदपोत हैं, 175-200 अगर आपका सपना है, या प्लान है, कब तक आप इसे अचीव कर पाएंगे? सबसे पहले मैं यह पताना चाहता हूँ कि यह बीन काउंटिंग, यानि यह सिर्फ नंबर से हम लोग ज़्यादा कंविंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि आजकल कई शिप्स हैं जिसमें इतना किपबिलिटी है कि वो पहले फ्रिगेर से दिस्ट्रॉयर से दो गुना तीन तो यह नंबर से आप कोई पैरल्ल ड्रॉ करना उतना सही नहीं है, लेकिन मैं यह मानता हूँ कि मतलब एक जाज तीन जगे पर नहीं हो सकता है, तो इसलिए थोड़ा नंबर्स भी तो चाहिए, हमारा प्लान है, अभी हम हमारे पास 130 शिप्स और सपरीन्स हैं, और प्लान के हिसाब से 2035 या 2038 तक 170 या 175 तक हम पहुंच आएंगे, और हमारा जो मैरिटाइम किपबिलिटी परस्पेक्टिव प्लान जो 15 साल का बनता है, तो अभी रिसेंटली हमने एक डेवलप किया है प्लान फॉम 2022 तो 2037, तो इसके हिसाब से हम करीब 170 या 175 के आसपास हो जाएंगे, काफी शिप्स का AON वगरा भी हुआ है, अभी उसको स्टेज पर लिके जाना है, जैसे कड़े ट्रेनिंग शेप, फ्लीट सपोर्ट शेप, न्यू जेनरेशन ओपीवी, न्यू जेनरेशन कॉरवेट्स, न्यू जेनरेशन मिजाल वसल्स, यह सब अभी प्लाइन में है, न्यू जेनरेशन एक्राफ्ट कैरियर, उस पर हम कैसे लागे बढ़ रहे हैं, उसमें हमारा सपना, मतलब नौसेना का सपना क्या है, और वो साकार कैसे होगा? हम अभी विकरांद को अभी तो कमिशन किया, मतलब 2nd of September को कमिशन किया है, और इसके कमिशने के साथ-साथ, हम वो देशों में, जो चुने हुए देशों में एक है, जो जिसके पास एरक्राफ्ट कैरियर बनाने का किपबिलिटी है, यह किपबिलिटी अभी कुचिन शिपय इसके साथ इतने सारे MSMEs, इतने सारे innovators, businesses, यह सब जुड़े हुए हैं, तो यह जो expertise हम ने डेवलिप किया है, इसको खोना नहीं चाहते हैं, और इस पे बिल्ड करना चाहिए, तो इसलिए पहले हमारे हमारा सोच था कि एक IAC-2, मतलब एक advanced और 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 बड़ा aircraft carrier बनाने का, तो हम अभी थोड़ा सा discussion में है कि क्यों ना एक IAC-1 का ही एक repeat order with more modern और more futuristic capabilities के साथ एक ऐसा जाज का case process करें, ताकि वो जल्वी बन सकता है, expertise भी है और expertise भी नहीं हम खोएंगे, तो यह हमारा सोच है, और इसका भी हमने government के पास लेके गया नहीं है, यह हमारा अपस में navy में discussion हो रहा है, तो अगर हम finalist करेंगे कुछ मेने में, फिर उसके बाद हम उसका process करेंगे. क्योंकि अगर हमको एक powerful maritime force इस पूरेक शेत्र में बनना है, आपके दृष्टी में हमें कितने जहाजों की आवश्चकता होगी और किस तरहां के, क्या जो एक debate चलती है, कि हमको aircraft carrier चाहिए, कि हमको submarine चाहिए, हमको sea control करना है, कि sea denial करना है, क्या ये debate अभी भी चल रही है, या ये debate अब बेमानी है? ये debate तो चलता है रहेगा, ये debate अभी शुरू नहीं हुआ और अभी खतम भी नहीं होगा, ये बहुत पहले कई सालों से, कई सिंचुरी से चल रहा है, और ये आगे भी चलता रहेगा, लेकिन मैं ये बोलना चाहता हूँ कि हमारी नौसेना अभी एक balanced force है, और हम ये भी चा साथिकेस हिए पर शेप है रहा है, सिर्फ आपके बास्परीन है तो आप सिर्फ सेड इनायल ही कर सकते हो, आपको शीक के बिग कर शेब और है तो तो ऐग्राफ केरियर, साथ बाशिश उशॉट अऔर साथ चाहिए. So, हमारे plan में एक balanced navy होना चाहिए, जिसमें aircraft carrier भी होगा, submarines, nuclear submarines होगा, aircraft होगा, surveillance aircraft होगा, unmanned aircraft होगा, unmanned surface vessels होगा, unmanned underwater autonomous vehicles होगा. तो इसके numbers कितना होना चाहिए, क्या capability होगा, और हम कैसे लिडेंगे, इसका जो planning है, वो हम कर रहे हैं. Unmanned underwater vessel, यह जो concept है, और यह जो आप लाना चाहते हैं, क्या एक बहुत महत्वपूर संदेश, बच्पन में कहानी सुनी थी, एक राक्षस था, लेकिन राक्षस की जो जान थी, वो तोते में बस्ती थी. तो क्या लद्दाख से लेकर अरुनाचल प्रदेश में जो परिस्थिती है, उसका समाधान हिंद महासागर में है? देखिए, हमारे प्रताने मंद्री जी कई फोरूम में पताया है कि ये यूथ का एरा नहीं है. लेकिन, as armed forces, हमारा काम है तियार रहना, कि कभी भी कुछ situation आ जाएं तो तियार रहने का है. और Navy का most important काम है deterrence. तो हम capability develop करते हैं ताकि हम adversary को deter करें कि वो सोचना नहीं चाहिए कि वो कुछ करेगा और succeed हो जाएगा. तो हमारा capability development, force planning, deployments ये सब इसलिए है कि हम पूरी Indian Ocean region में कई very close watch रखते हैं, उदर जो ships, aircraft जो submarines transit करते हैं, उनका track करते हैं, और हम हमारे units जो है, वो mission deployed रहते हैं. तो जब कोई requirement है, तो हम respond करेंगे as the first responder in any crisis at sea. So our focus is on that, to be a preferred security partner for all the countries in the region and to be able to respond first when there is a crisis. क्यूंकि अगर अमेरिका भी अगर एक बड़ी शक्ती है, तो इसके बास 11 aircraft carrier की fleet है, बड़ी economy है, वो जो अरुनाचल प्रदेश ते लेकर लेकर लदाग तक समस्या है, वहां पर भी वो लोग दो aircraft carrier है चाइना के पास है, वो और बनाने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग क्या जादा aircraft carrier होंगे, तो जादा projection या control कर पाएंगे परिस्थिती को, क्या ये मानना है नौसेना का? देखे हमेशा मैं मानता हूं कि हर commander या chief जो है, वो सोचता है कि हमारे पास ऐसा resources होना चाहिए, ताकि जितने enemies हैं, और जितने type of wars हैं, और जितने type of situations हैं, वो सब निपडने के लिए हमारे पास resource होना चाहिए, लेकिन ये तो impossible है, क्योंकि resources हमेशा limited रहेगा, और ज्यादा तर हमारे देश जो है, वो एक aspirational nation है, तो there are requirements for social development, for infrastructure projects, वगरा, तो हमारी कोशिश ये है कि जतना हमारा जो budget है, उसको एकदम efficiently use करें, ताकि हर एक रुपिया जो है, उसको ठीक तरह से deploy करें, it should translate into capability, और फोकस रहेगा कि ordnance on target, मतलब, finally, we should be able to hit the enemy and hit him hard when required. So, our plan is to ensure that whatever budget we get, we use it very judiciously, very efficiently, to see that the budget translates into capability at sea. क्यूंकि भारत, जो हमारी लोकेशन है, नौसेना अध्याक्ष के दफतर में बहुत जबरदस्त मांचित्र है, जो भारत को दुनिया के मध्य में दिखाता है, India is the center of the world and we are actually at the center of the Indian Ocean region, उससे हमको क्या advantage है और नेवी उस advantage को किस तरह से देश के लिए हारनस कर सकती है, उसके लिए आप क्या प्रयास कर रहे हैं? यह सही बात है कि हम centrally located है Indian Ocean में, मैं बोला था कि हमारे तीनों साइट सागर है, और हमारे जो प्रदान मंदरी जी का जो विशन था of सागर, मतलब जो acronym है security and growth for all in the region, उसमें सबसे पहला word security है, तो नौसेना का काम है हम कि यह security ensure करना, maritime security, और इसी IOR से इतने sea lines of communication होते हैं, कि चाहे oil हो, या container traffic हो, या normal trade हो, या bulk carrier हो, सब हमारे neighborhood से और Indian Ocean से traverse करती है, तो हमारा काफी important role है as the largest resident naval power to ensure कि यह यहाँ peaceful रहेगा, तब ही सबका एक साथ development होगा, हमारे external affairs minister ने भी बोला था कि हमारा कोशिश यह होना चाहिए कि India grows along with others, not separately. लेकिन threats भी बढ़ रहे हैं, हम लोग तो resident naval power है, non-resident naval powers भी आने का प्रयास करते हैं, non-traditional threats, piracy, smuggling, उस तरह के threats भी, ships को hijack करने की कोशिश, उन से दोनों तरह के threats से आप कैसे deal करेंगा, और क्या आने वाले वर्षों में यह खत्रा और बढ़ेगा? यह खत्रा बढ़ता है रहेगा, और इसको counter करने के लिए ही कई navies इंडिन ओशन रिजिन में प्रेसंट हैं, कम से कम 60 extra regional forces इंडिन ओशन रिजिन में हमेशा प्रेसंट हैं, और even United States, जो है, इतने बड़ी navy हैं उनके पास, लेकिन, they are also not able to address all the challenges, हमारे पास अगर एक हजार ships हो, तब भी यह challenges हम meet ने कर पाएंगे, तो इसलिए the most important requirement है कि हम साथ में cooperate करें और have a collective effort at ensuring maritime security. तो हम हमारे जो region में जितने countries हैं, उनके साथ interact करते हैं, तो यह सागर का जो doctrine है, उसको follow करके, हमारा staff talks होता है, हमारे ships का visit होता है, training exchanges होता है, exchanges interaction होता है at sea. So, एक acronym है TIDES, T-I-D-E-S, that means T is for trust, तो हमारे जो interaction से जाए है, हमारे region में trust बन जाता है. Second is interoperability, I, मतलब हमारे Navy वहाँ जाके उनके साथ काम करेगा, वो अगर चाहे है, तो हमारे पास आके काम करेगा, तो एक साथ काम करने में से हमारा जो interaction जो है, वो अच्छा रहेगा. तीसरा है domain awareness, मतलब maritime domain awareness, और कौन-कौन है, कौन operate कर रहा है, यह सब पता चलेगा. E is for engagements, मतलब staff talks होता है, या other engagements होता है, और S is security, मतलब यह सब होगा, तो maritime security होगा. Maritime security को क्या सबसे बड़ा खत्रा, जो समझने का प्रयास करें तो, 7500 किलोमीटर लंबा हमारा coastline है, 2,000,000 वर्ग किलोमीटर का हमारा area है, उसके अलावा 25,000,000 वर्ग किलोमीटर का exclusive economic zone, territorial water भी है, exclusive economic zone भी है, उस पर किस तरह का खत्रा आप आने वाले वर्षों में देखते हैं? देखे हमारी जो areas of responsibility वो जो हमारे जो land mass का करीब तीन गुणा चार गुणा बड़ा है, तो हमारा जो western naval command, eastern naval command, इनका areas of responsibility काफी बड़ा है, और उदर constant surveillance रखना, पेट्रोल करना और वहां क्या-क्या हो रहा है, इसका पता करना is not easy, तो यह हमेशा इनका challenge रहता है, क्योंकि resources हमेशा tight रहते हैं, लेकिन इनको efficiently use करके effective patrolling and through cooperation, through interaction, through local navies के साथ हम coordinate करते हैं, क्योंकि जो threats है, यह threats unlike जो हमारा जो land या air domain में है, it is completely different, क्योंकि यहाँ कोई boundary नहीं है, और sovereignty का भी हम एक बोलते हैं, land या air में हमको, you know, it is very clear, कि आप border cross करोगे तो it is a violation of sovereignty, लेकिन maritime domain में आप बहराव माइल के अंदर भी आ सकते हैं, और you can do an innocent passage, and it is not a violation of sovereignty. So, there is a cognitive dissonance in our understanding of what is sovereignty in that sense, कि maritime domain में थोड़सा अलग है, as compared to either land or, you know, air. और इसके कारण, we also see that कि maritime domain is something which cannot be controlled, like land, you can't fence it, you can't, you know, build walls, यह कुछ नहीं कर सकते हैं, और we also find that many of these problems, whether it is piracy, illegal fishing, drug running, arms running, migration, illegal migration, यह सब, you know, it doesn't recognize any borders, and it is a trans-border and trans-national problem. आप नौसेना में देश के प्रती लगाव और बढ़हे, यह पता चले कि हम केवल अंग्रेजों के जमाने से नौसेना नहीं है, उसमें बहुत परिवर्तन ला रहे हैं, एक तरह से एक साइलेंट रेविलूशन चल रहा है विदिन दी ओर्गनाइजेशन, कि पहले वो सेंजोर्ज क्रॉस हटाया, च्छत्रपती शिवाजी महाराज की नौसेना का ध्वज लिया, और क्या-क्या परिवर्तन आप कर रहे हैं, हो क्या रहे हैं इंटर्नली, और इसका मकसद क्या है? आपको याद होगा कि हमारे प्रदाने मंद्री जी ने ये on 15th August बुला था, कि गुलामी मानसिक्ता से मुक्ती होना चाहिए, तो हमारी पूरी कोशिश है इसकी तरफ, इस डिरेक्शन के तरफ, तो हमने जो विकरांत का जो कमिशनिंग वहा था, उसी दिन हमने इंसाइन का भी नया इंसाइन अन्वेल किया था, अभी हमारा क्रेस्ट अभी 4 डिसमबर नेवी डे के दिन, हमने नाया प्रेसिडेंस कालस अन्वेल किया है, प्रेसिडेंस के अप्रूवल के साथ, और नाया क्रेस्ट अप्रूवल किया है, और similarly, हमने टीम-फॉर्म करके हम स्टड़ी कर रहे हैं कि, क्या-क्या प्रैक्टिस हैं जो पुराणडे टाम के हैं, जो अभी relevant नहीं है, क्योंकि नीवीज जो है, evolved हुई है over many centuries, और उस समय के कई practices हैं, वो अभी भी follow करें, लेकिन अभी उसका कोई value नहीं है, या कोई use नहीं है, तो हम क्यों follow करें? So, for example, हम यह भी सोच रहे हैं कि यह ranks कन designation भी क्यों नहीं चेंज करें, या तो make it a tri-service, a common tri-service sort of, you know, rank nomination. एक उदाहरन में देता हूँ, हमारे जो sailors हैं, उनमें एक rank है pity officer. अब pity क्या है? Why should it be a pity officer? उसके उपर एक chief pity officer है. Why should it be a chief pity officer? कई अच्छा नाम दे सकते हैं उनको? तो यह सब हम देख रहे हैं कि similarly, पुराने पुराने इतने सारे rules हैं, regulation हैं, traditions हैं, उसके कोई मतलब नहीं है, उसके उसब चेंज करें हैं. वेरी इंट्रेस्टिंग, सवाल तो इतने सारे हैं, लेकिन समय आज हमारे पास स्थीमित है, यह चर्चा हम आपसे जारी रखेंगे, और उमीद यही कि आप फिर हमारे मंच पर आए, क्योंकि चाहे प्रश्णों हो, जॉइंट्मेंशिप का, या थेटर कमांड का, ऐसे कई प्रश्ण हैं, जिनसे आपसे चर्चा जारी रहेगी, लेकिन आज आज आप हमारे साथ जोड़े, बहुत बहुत धन्यवाद, आपका विजिन, नौसेना के लिए और देश के लिए, मेरा निवेदन है कि आप हमारे उस मंच पर जरूर लिखे, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जोड़े के लिए, लेकिन हमारी जो अगली मेहमान भी है, वो दरसल उनका भी आर्मी से जुड़ाव रहा है, उनका परिवार, उनके लोग, आर्मी से जुड़े रहे हैं, और लंबे वक्त तक उन्होंने देखा है कि आर्मी कैसे फंक्शन करती है,